जै हिन दोस्तों UPSC Hindi Case Online Platform पे मैं अवनी सिंग आप सभी का स्वागत करता हूँ और उमीद करता हूँ कि सब की exam की preparation अच्छी चल रहे होगी सब लोग लग गए होंगे 22 December और 27 October के लिए ROARO परिक्षा के लिए और PCS की परिक्षा के लिए आज जो है हमारा जो टॉपिक है वो ना हिस्ट्री है ना जियोगरफी है ना पॉलिटी है बलकि हमारा जो टॉपिक आज का होगा आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो ये इस बात पे हम चर्चा करेंगे कि सब्जेक्ट से भी important महतवपूर्ण चीज़ क्या है एक्जाम के preparation में रड़नीती की कितनी एहम भूमिका होती है ये अगले 10 मिनट में आपको अगले 10 से 15 मिनट में क्या है आपको पता चल जाएगा जो बातें शायद आज तक आप नहीं जान पाये थे आज ये वीडियो देखने के बाद आपको लगेगा आपको हसास होगा कि मैं आज तक क्यों fail होता आया हूँ या फिर फलाना अदमी जो जिसको भी आप जानते हैं वो क्यों हर एक्जाम में पास होता आया है और आप जो है मैं ये कहूँगा आपसे request करूँगा हाद जोड के विनिती करूँगा आपसे कि आप जो है एक notes लेके बैठें एक notes लेके बैठें और मैं आज दो categories की बात करूँगा दो category किन की कितनी category दो category की बात करूँगा दो group में बाटूँगा आप देखिएगा अगर आप पहले group में आते हैं तो आपके क्या लक्षण है या फिर आप analysis कीजिएगा कि क्या जो मैंने group बाटा है वो सही है आप किस में आते हैं पहले में या दूसरे में क्या अपने पहले वाली group की रणनीती जो है वो follow की और क्या जो result है वो जो दूसरे वाले group का आ रहा है या फिर दूसरे वाले group की अपनी रणनीती follow करते हुए किसी को देखा है वो strategy follow करते हुए देखा है और उसका result जो है वो पहले वाले group का जो result होना चाहिए वो है तो क्या है पहला group क्या है दूसरा group बस आज बहुत महतुपूर्ण है आपकी जिंदगी का साथ ये turning point हो जाज ये वीडियो देखने के बाद ये वीडियो देखने के बाद यहाँ पे ये साथ आपकी जिंदगी का जो है वो बहुत महतुपूर्ण छड हो आज जहाँ पे आप एक निर्ड़े लें बड़ा निर्ड़े लें अपने आप में अपने अंदर परिवर्तन करने का और जिसने परिवर्तन नहीं किया समय के सबसे बड़ी चीज की history, geography, polity, economy पढ़ने से पहले एक proper strategy होनी चाहिए, देखिए आपने छोटा सा एक उदारन दोंगा 10 सेकेंड का, आपने महाभारत देखा है न, महाभारत, वहाँ पे रड़नीती कितनी बड़ी भूमिका निभाती है जीवन में न, रड़नीती जो है, वो क पाँच पांडो क्या के कैसे घुटने टेक देते हैं, ये रड़नीती में छुपा हुआ, उस रड़नीती के, जो, मतलब जिन्होंने उस रड़नीती को बनाया, वो थे भगवान कृष्ण, उन्होंने कहीं भी अपने अस्त्र शस्त्र उन्होंने नहीं उठाए, लेकिन सिर एक दम, मतलब जमीन पे लिटा देते हैं, पूरा खांदान समाप्त हो जाता है, पूरा एक वंच समाप्त हो जाता है, तो वो है रड़नीती का दम, तो आज देखते हैं हम लोग फिर ये परिक्षा कौन सी बड़ी चीज है, अगर हमारी रड़नीती सही हो, हमारी हूँ या नहीं, रिजल्ट के लायक हूँ या नहीं, आपको आज ही पता चल जाएगा, क्या आप एक्जामें फेल होने जा रहे हैं, या पास होने जा रहे हैं, आज ही ये ये रड़नीती तै कर देगी, बस आप दस मिनिट देखिए, ये तै कर देगी, ये मैंने इतनी सार बातें जो है बता दिया आपको पांच मेर्ट में इसलिए ताकि आपको महत तो समझ में आई इस वीडियो गा कि क्यों ये वीडियो इतना महत पूर्ण है आईए चर्चा करते हैं देखिए परिक्षा में दो लोग होते हैं या तो पास होते हैं या तो दूसरा फेल होते हैं तो जो पास होते हैं वो toppers कहे जाते हैं, उनमें भी कुछ की rank अच्छी आ जाती है, 2, 4, 10 number अधिक पा जाते हैं, isn't it, right, और जो fail होते हैं, उनकी कोई rank नहीं होती, वो अगर एक number भी कम पा करके fail हो गया न, अगर 730 वाला select होता है, और 729 वाला fail होता है, तो ये fail माना जाता है, इसो कोई पुरसकार नहीं मिलता है, कि तुम एक number वो कम पाए हो, इसके लिए कोई पुरसकार नहीं मिलता है इसको, तो topper की रड़नीती क्या है, और जो fail हो जाते हैं, जो बच्चे महनत करने के बावजूद भी, इन टॉपर से ज़्यादा महनत करने के बावजूद भी, जो बच्चे fail हो जाते हैं, उनके क्या लक्षन होते हैं, आप देख लीजे, उनमें क्या सुधार की जरूरत है, क्या उनको अपनाना चाहिए उनको रर्न ही ती आج उस पर चर्चा करेंगे सबसे पहली बात इस पे हम लोग आج छे से साथ बिंदू पर चर्चा करेंगे जिसमें सबसे पहला बिंदू है जो आपको past या फिर fail की category में डालता है जो आपको past या फिर fail की category में डालता है, उसमें सबसे पहला जो बिंदू है, वो है हमारा, शुरुवात कहां से होती है देखेगा, आप खुद से जोड़ के देखेगा, कि ये बात कितनी सही है और आप पर लागू होती है या नहीं, ये सबसे पहले देखना है, सबसे पहली बात आती है, consult, जब एक बच्चा नड़े लेता है कि मुझे ये exam देना है, ROE RO, UPPCS, UPAC, SSC, जो भी नड़े लेता है, तो सबसे पहले क्या करता है, वो सलाह लेने जाता है, वो सलाह लेने जाता है, और सलाह किस के पास लेने जाता है, कभी teachers के पास, कभी किस के पास जाता ह है, teachers के पास, या फिर कभी कोई योग बड़े होते हैं, जो ज़्यादा दिन से preparation कर रहे होते हैं, जो मतलब अनुभवी लोग होते हैं, experience लोग होते हैं, उनके पास जाता है, किनके पास? अनुभवी लोगों के पास, या फिर teacher के पास जाता है, अब सबसे पहली, जो सबसे पहला कदम हैना वो कैसा पड़ा है, ये बहुत important होता है, ठीक? सबसे पहला जो है, वो यहाँ पर क्या होता है? यहाँ पर क्या होता है, टीचास और अनुभवी लोग करते क्या हैं, पहला क्या करते हैं, strategy, strategy बताते हैं, कि कैसे हमको तयारी करनी है, तो कुछ बोलेंगे, NCRT पढ़ लो, बुक पढ़ लो, वीडियो देख लो, आडियो सुन लो, ये नोर्स पढ़ लो, वो नोर्स पढ़ फलाने नोर्स पढ़ लो, इतनी मोटी बुक पढ़नी पढ़ेगी, ऐसी बुक पढ़नी पढ़ेगी, वैसी बुक पढ़नी पढ़ेगी, ऐसे पढ़ना पढ़ेगा, इस कोचिंग में, तमाम सारी बाते हैं, strategy में, दूसरी वो क्या शेर कर देंगे आपसे, number of books, कि NCRT में ये किताबे पढ़ लेना, ये ये जो है वो books पढ़ लेना, ये आपसे क्या करेंगे वो, share कर देंगे, ये दोनों share करेंगे, लेकिन, लेकिन इसमें सबसे जो महतवपून बात है, देखे, यहीं पे टापर्स और failure की, जो टाप करते हैं, और जो fail हो जाते हैं, उनमें अंतर यहीं समझ में आ जाता है, ये जब यहां consult करेंगे, तो आज नड़े लेकर आएंगे, जिस दिन consult करेंगे, जिस दिन सलाह लेंगे, उस दिन नड़े लेकर आएंगे, कि रात में आकर के घर पे, शाम में आकर के घर पे, नड़े ले लेंगे, कि कौन सी किताब पढ़नी है, कौन सी किताब पढ़नी है कौन सी वीडियो दिखनी है और क्या करेंगे ये मतलब पूरी स्ट्रेटजी आज के डेट में सलाह लेकर के घर पे और फिर बस इनका पहला और आखरी सलाह होगा ये इनका पहला होगा और आखरी सलाह होगा राइट लेकिन ये जो fail होने वाले हैं इनकी जब ये एक बार जब शुरुआत हो जाती है न सलाह लेने की तो ये बंद ही नहीं होती है एक बार सला, दो बार सला, तीन बार सला, चार बार सला, रोज रोज सला, दोस्तों से सला, टीचर से सला, मिलने जुलने वालों से सला, रिष्टेदारों से सला, और ये सर्फ सलाहकार खोशते रहते हैं सबलना हुए देखें वह घतना चक्र पढ़ रहा है पेफेर पढ़ेंगे और we पड़ी थी हर सफ़ल लोगों के पास पास फोन करेंगे मा-बापसे रिष्टेदारों से सबसे request करें जैसे ही देखेंगे कि कोई अधिकारी है लब-लबाना शुरू कर देंगे वहाँ पहुंच करके आपके साथ दो मिनट बैठ करके अपना भी स्थित्तों गिराएंगे जो अपने आसपास के लोग है उनका भी स्थित्तों गिराएंगे और उसी सबसे बड़ी समस्या है उसी व्यक्ति दस बार सला ले लेंगे एक तो यह दस CDEF, इतने 6-7 लोग हैं, ये कोई और किताब पढ़े रहेंगे, तो वो वाली किताब लेके आएगा, फिर ये कुछ और बता देंगे, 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 ये कुछ और बता देंग बार बार सलाह देते रहेंगे और आपकी स्ट्रेटजी बार बार बदलती रहेंगी, किताबें बदलती रहेंगी, इतनी किताबें हो जाएंगी कि जीवन में मतलब किताबें ये किताबें, तो पहली बात ये हो गई, तो शुरुवात यहीं से हो जाएगी, यहीं से शुरुवात हो जाएगी, उनके फेल होने की तरफ यह पहला कदम, जैसे जो टॉपर है ना, एक लोगों से सलाह लेने के बाद, जब वो स्ट्राटजी बनाता है, तो वो पास होने की तरफ कदम बढ़ाता है, और जब यह जो फेलियोर होते हैं वो फेल होने की तरफ कदम बढ़ाते हैं, तो आप यह आज डिसाइड करें, यह पहला वाला देख करके, पहले बिंदु पर, कि आपने फेल होने की तरफ कदम बढ़ाया है, या आपने पास होने की तरफ कदम बढ़ाया है, तो आप लिखें कॉपी पर, अगर दस लोगों और जो fail होने वाला है भाया जब कदम वहाँ से शुरू हुआ है तो फिर दिखेगा भी न ये क्या है आएगा limited source हर subject पे एक एक standard book चार शे किताबें इनके पास होंगी ठीक ना map book होगा इनके पास और इनके पास चुकि ये हर दिन सलाह लेते हैं तो हर आदमी अलग अलग सलाह देगा तो इनके पास कम से कम जो है 50 से 60 किताबें होंगी घर पर और ये रोज आकर के गाएंगे हमारे पास जो है इतिहास की 16 किताबें हैं हमारे पास भुगोल की 4 किताबें हैं और ये क्या करेगा ये कुछ बोलेगा नहीं, क्यों क्या बोलने के लिए इसके पास हर किताब, हर सब्जेक पे एक एक बुक्स है, तो ये रही बुक्स सेलेक्शन, तो अब आप देख लिए अगर आपके पास 20, 25, 30 किताबें हैं, 10, 20 नोट्स हैं, 3, 4 वीडियो क्लासेश हैं, तो आप देख लि हैं, फेल होने की तरफ, फेल होने की तरफ कदम बढ़ा दियें आपने, और अगर आपके बुक्स सोर्स लिमिटेड हैं, तो आपने किधर कदम बढ़ाएं हैं, पास होने की तरफ, तो पहले बिंदु में लिख लिजे, कि आपने फेल होने की तरफ कदम बढ़ाया है, या पास होने की तरफ कदम बढ़ाया है, फिर दूसरा बिंदू डालिये, उसमें आप लिखिये कि आपने पास होने की तरफ कदम बढ़ाया है, या फिर फेल होने की तरफ कदम बढ़ाया है, इन शे बिंदूों पे अपने आपको रख के परखिये, परखिये और लिखिये कि मैं किस तरफ अग्रसर था और आगे किधर जाऊंगा तीसरा चीज तीसरी बात road map the most important thing the most important thing road map इनका जो map clarity होगी इनकी जो map clarity होगी कि अगर इनका पहले से ही decided होगा कि मुझे लखनौ जाना है और ये पहले से ही road decide कर लेंगे अपना कि मुझे यहाँ जाना है फिर यहाँ से यहाँ जाना है और जो दूसरे जो fail होने वाले हैं जो ये pass होने वाले हैं इनका decided होगा एक बार strategy बन गई तो फिर वो change नहीं होगी इनकी हमेशा change होती रही हर 10 km पे जाके रास्ता पूछेंगे और इधर उधर इधर उधर भटकते रहेंगे यह देखिए अब यह हमने बताया ऐसे general way में अब आप देखे इसको काईदे से आप समझेए road map में क्या होगा सबसे पहले यह दुकान पर पहुँचेंगे जो pass होने वाले की बता रहा हूँ pass इधर fail यह जब bookshop पर पहुचेंगे तो सबसे पहले क्या लेंगे syllabus syllabus खरीदेंगे और क्या लाएंगे PYQ PYQ लाएंगे दो चीज लाएंगे और यह जो fail होने वाले है न यह अब भया किताब वाले और कोई फलाने जो है नाम की एक किताब आती है वो जारा दे दो हमको कितने किये अच्छा 600 किये थोड़ा दस बीस रुपए कम नहीं कर दोगे क्या हाँ कम बीस रुपए कम कर दो जिंदगी बन जाएगी हमारी अच्छा यह किताब दे मोटी वाली किताब 600 पन्ने वाली कोई एक इंशेंट हिस्ट्री मेडवल हिस्ट्री कुछ उठा के ले आंगे तयारी कर रहे है यार मतलब ऐसे थोड़ी हो जागा 200-400 पन्नी किताब तयारी कर रहे है लगना चाहे हो मोटी वाली बुक पेपर में डग के कवर करके घर पे एकदम लेके 600 पन्नी की एंशेंट हिस्ट्री इसी में से जब प्रश्ण पूछेगा तो इसी में से फसेगा उस्व पन्ने वाली किताब में से नहीं फसेगा तो ये क्या करेंगे सीधा बुक लेके चले आईए कोई भी एंशेंट हिस्ट्री, मेडवल, कियोगरफी बहुत सारी बुक आती है उसमें से कोई अपना ले लिए एक दो ठोग, 600-800 पन्ने वाली 600-700 में, और ये क्या करेगा 10 रुपए का सिलेबस खरीद है बहुत करेगा 20 रुपए का और यहाँ पे 50 रुपए का PYQ या फिर 100 रुपए मान लेजे प्रिवियस यहर ले आएगा सो कुल मिला के 100-500-200 में ये दोनों ले आएगा और इनका बहुत गहनता से बैट करके दो दिन, तीन दिन, चार दिन अध्यान करेगा अध्यान करेगा PYQ से ये अध्यान क्या करेगा क्या अध्यान करेगा सबसे पहला चीज TREND कि क्या TREND चल रहा है यानि कि कि किस विशे से जादे प्रशना रहे हैं किस विशे से कम प्रशना रहे हैं पहली चीज दूसरा चीज ये क्या करेगा कि क्या कॉंटेक्स्ट क्या है कि पहले कैसे प्रशना आते थे क्या जो है अपनी रड़नी थी बनानी होगी, तो ये trained analysis करेंगे, ये context देखेंगे, कि question का क्या context है, ठीक, तीसरी चीज, ये क्या करेंगे, cut off, most important, cut off देखेंगे, कि डेड़ सो प्रशनों में cut off कितनी है, तो अगर cut off 95 है, तो मुझे क्या करना है, सबसे subject wise अपनी strategy बनाएंगे, कि quality easy समय दूँगा, फिर उसके बाद मुझे जो है environment लग रहा है, तो उसको समय दूँगा, उसके बाद science में ज्यादा question जो है easy आ रहे हैं, पकड़ वाले आ रहे हैं, तो इनको समय दूँगा, इसमें थोड़ा ये 2-4-10 दिल book को लेके माथा पच्ची करके ये जो है अपना clear कर जाओं, इसमें current affair की क्या भूमी का है, इन सब पे analysis करेंगे, ये subject wise strategy अपनी बना लेंगे, कि मैं 95 question तक पहुचूंगा कैसे, 95 question तक पहुचूंगा कैसे, और ये महाशय जो है, ये तब तक जो है, जब तक ये 10 दिन में अपना ये analysis वगरा करेंगे, तब तक ये क्या करेंग अरे, वो तो जो है, फलाने बुक बताये थे, आप बता रहे हैं, ये वाली बुक, 2003 में इस बुक से ऐसे प्रश्न बना था, वो टीचर बता रहे थे, वाले वीडियो में नहीं सुने हो, क्या, वाली किताब खरीत के लिए ऐसे थोड़े नहीं हो जागा PCS, consult कर लेंगे, ज मतलब हम 10 साल से यहां, मतलब हम ऐसे थोड़े पड़े हुए हैं, ऐसे 200-300 पन्य की किताब पढ़के हो जाता तो हम ऐसे थोड़े बेकूफ, तुमको हम बेकूफ दिखते हैं, जाओ फलाने की किताब लेकर क्या हो, वो 800 पन्य की है, उसमें से प्रश्न मिलता है, क्या मेडवल हिस्ट्री की या एंशेंट जो भी करीदे होंगे, जावरफी की उसी की दूसरी किताब लेकर के चले आएंगे, उसकी बुक खरीद के लेकर आएंगे, फिर वहां जाएंगे, माता पच्ची बहुत बुक खरीदना पढ़ेगा भाया, थोड़े 10-20 रुपया और छ पढ़के किनारे कर दिया उसको, तदुसरी किताब ल Elderly कर दिया, और यह क्या किये तब तक अपना जो है, इसी समय में ये अपना Road Map clear कर लिए, Road Map clear कर लिए अपना, उसके बाद ये क्या करेंगे, देखिए अगला Road Map अभी यही खतम नहीं एक यह सबसे main point है, हम लोगों का यह क्या है, यह सबसे main point है, इस पर हम लोगों को काईदे से चर्चा करनी है, road map पे, क्योंकि यही road map आपका है या नहीं, तो आप fail होनी की तरफ बढ़ रहा है, या pass होने की तरफ, यह क्या करेंगे, syllabus ले आए, pyq पढ़ा, पहला, syllabus, बस, दूसरा, pyq, तीसरा यह क्या करेंगे, अब यह किसी एक-दू subject की जो इनको लगा होगा, quality, environment, जिससे ज़्यादे marks गेन हो रहे हैं, वो अली किताब सबसे पहले ले आके यह पढ़ लेंगे, right, या फिर इनके strategy हो सकती है कि history geography पहले खतम करनो, जो भी, मतलब ले आएंगे pyq देखते हुए, हर chapter का analysis करते हुए, यह क्या करेंगे, book को पढ़ेंगे, pyq के chapter wise analysis, chapter wise analysis करते हुए, किस chapter से किस तरह के प्रशन आ रहे हैं, और बाकी को छोड़ते हुए, तो इतना बड़ा chapter है, मान लेजे, suppose कि यह मैं एक अनुमान बता रहा हूँ, तो इसमें यह इतना प समाप्त करेंगे, एक subject समाप्त करेंगे, कोई भी history, geography, quality, जो इनकी इच्छाई, जिसमें इनका interest लगा, वो समाप्त किया, फिर अगला आ जाएंगे, यह test, most important, जिससे aptitude इनका develop होना है, जिससे क्या develop होना है, इनका aptitude develop होना है, aptitude develop होना है, तो यह test solve करेंगे, तब तक यह किसी तीसरे से consult कर लेंगे, जो B वाले हैं, जो F वाले हैं, यह किसी third person से मिल जाएंगे, इनके मामी पापा कहीं, रिष्टेदार कोई मिलवा देंगे, यह तापर थे पने जमाने के, इनसे पूछो, यह तब तक कोई और किताब बता देंगे, या फिर कोई यह coaching बता देंगे, कि यह फलाना coaching के फलाना teacher है, वहाँ 25,000 रुपय दे के join कर लो, वो पक्का उनी के notes में से पूछता ही है, यह फिर coaching join कर लेंगे, उनका video class कर लेंगे, यह पूरा, पूरा video class कर लेंगे उनका, और यह अभी क्या किये, पहली कि किताव, इंशेंट की खतम किये, दूसरी किताव, इंशेंट की खतम किये, तीसरी फिर इंशेंट की video class करने लगे, और उसमें खूब वो फिर कहानी सुनेंगे, कहानी सुनेंगे, वो fact of tomorrow, गोली, जब वो एक बार बताया ना, जब चंद्रगुप्त मौरे, जब अपने कप पहन कर जो है, सेर को मारा फलाने डिकाने सब, उसमें नोट कर डालेंगे सब, और उनको मजा आ रहा एक दम, उनको लेगा, बाकी सब बेकार है, ऐसे छुपा करके कहीं कोने में वीडियो देख रहेंगे, ऐसे कि हमारा वाला वाला वीडियो न देख ले नहीं, तो फलाने बताये हुए हैं, इसे कोने में करके वो वीडियो देख रहा होगा आपना, कहीं छुपके, लाइब्रेरी में चाए रूम में जहां भी, यह लोग बहुत वो होते हैं, इनको लगता है कि जो हम देख रहे हैं वीडियो वीडियो उसी से बस प्रश्न बनेगा, वो बताये थ बता न चल जाए किसी को, कि हम यह वाले वीडियो से पढ़ रहे हैं, और यह जो पास होने वाला है, इधर क्या कर रहा है, चुप चाप अपना घर में पढ़के, चैप्टर वो जो है, पीवाई क्यू पढ़ रहा है, बुक पढ़ रहा है, उसके बाद क्या किया, वो टेस् पर आगया, नंबर अफ तीन, चार, पांच, छे टेस्ट लगाया, उसके बाद वो अपना, और यह क्या किये, इंशियंट की क्लास, पूरी कंप्लीट करके नोट्स बना लिये हैं, और चौड़ा सीना करके एकदम से, कि भया, हम तो फलनवा टीचर से एकदम क्लास कर लिया अब रोक के दिखाओ हमको, और आके नहीं तो और नहीं तो आके दिमोरलाइस करेंगे, यह जो रोड मैं पॉला है, अब बताओ, चंदगुप्त मौरे जो सेर को तलवार्ज मारा कौन से कलर का कपड़ा पहना था, बताओ तुम, पीला पहना था कि निला पहना था, अभी चले, यह तो भाई या, सेलिबस पर चलने, पीवाई क्यू पे, लेकिन यह कहेंगे, छोड़ो, इनको पता है, कि यह बह गया, इसको पता है, यह कभी बोलेगा नहीं कि तुम बह गया, लेकिन बोलेगा, ओ, अरी, घजब यार, तुम्हारी क्या नालेज है, ओ, ओ, तुम् निला, निला कपड़ा तक तुमने याद कर रखा है, तुम्हारा सेलेक्शन पका होगा, इसको पता है, अंदर-अंदर जान रहा है, तुम गए, बेटा काम से, तुम्हारा खेल जो है, वो खतम है, वो कभी कुछ बोलेगा नहीं, अरे, यह क्यो बताएगा, वो बता देग कि चलो हम सही रास्ते पे जा रहे हैं, लेकिन यह क्या करेगा, उसको और मोटिवेट करके, दूसरा वीडियो, यह तीसरा वीडियो, अच्छा, उसमें जो है, चांद सितारे लगे हुए थे, उसके कपड़े में उपर पॉकेट पैसे, चांद बना हुआ था, चंद रूप मैब बताया मैंने, या तो यह पहले से फॉलो कर रहा हो, या तो सुन के अब से फॉलो कर ले, धोनों बात लागव होती है उस पर, ठीक, नेक्स्ट, यह इतना हो गया, टेस्ट, पिर आएगा, चौथा उसका काम, रिविजिन स्ट्राइटिजी पर, रिविजिन, दो चालिस दिन बज जाएगा, तो सारा नोर्ट सोर्स फेक करके, मतलब बुक को फेक करके, किनारे करके, सब कुछ, पिवाई की उठा लेगा, अपने नोर्स उठा लेगा, मार रटा, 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 एकदम, रटा, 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 दिन, रात, और यह दोनों रट करके, test, रट करके test, रट करके test, यह अपनी study और वो वीडियो, वीडियो, अब कोई पढ़े तो खाली है, अभी तक तो खाली history complete हुआ है, इनकी तो वही से ही band बजी रहेगी, खाली history complete हुआ है, सिर्फ history complete हुआ है, इनकी band बजी रहेगी अच्छे से, यह क्या करेंगे, अब जल्द geography, इनका छूट गया है, quality छूट गया है, यह सब छूटे रहेगा है, यह अपना सारा अपना complete कर लिया, देख देगे, इनका सारा छूटा रहेगा है, क्योंकि एक किताब, एक सब्यक्ट की चार किताब पढ़ रहे हैं, तो जब तक यह चार किताब पढ़े हैं, तब तक व महीने, और geography, quality और economy जो है, यह दो दिन में पुरा marathon देख करके, यह क्या करेंगे, समाप्त कर देंगे, marathon देख करके, यह पुरा क्या करेंगे, समाप्त कर देंगे, उसके बाद, यह कई बार revision कर चुके होंगे, कम से कम, 5-6 बार, कम से कम क्या करेंगे, 5-6 बार revision, और इनका एक बार भी ये पढ़ने ही पाएं हैं, बलकि मैराथन देखके किसी तरह से जहलते हुए, क्या करें अपनी चीजें, कम्प्लीट कर पाएं हैं ये, नेक्स्ट, टाम टेबल, ये 7-8 गंटे डेली पढ़ेंगे, पास सोने वाले, 7-8 गंटे, continuous daily, religiously, वो 7-8 गंटे पढ़ेंगे, 7-8 गंटे इंजुआय करेंगे, 7-8 गंटे सो लेंगे, ये क्या करेंगे, ये एक दिन 12 गंटे पढ़ेंगे, एक दिन अगले दिन 14 गंटे पढ़ेंगे, और ये जो बाकी 6 गंटा है, इसमें आडियो बीडियो देख करके किसी तरह complete करने हों, गिन लेंगे कि हम 14 गंटा पढ़ लिए, हमने इतने समय जो है, टेबल पे बिताया, हमने 14 गंटे पढ़ाई कर ली, या फिर एक दिन कर लेंगे, और अगले 4 दिन फिर मस्ती, मौज मस्ती करेंगे, और ये गिनेंगे कि हां, 14 गंटे हम एकी दिन पढ़ करके, फिर किसी दिन 14 गंटे पढ़ दूँगा, तो आप कौन से वाले हैं, डेली 7-8 गंटे वाले या हर तीसरे दिन 14 गंटे पढ़ने वाले है, पन नोट करते जाइए, कि पास होने वाल में या पास होने वाले नेक्स्ट एक्जाम के अब सबसे बताता हूं एक्जाम के दस दिन पहले की स्थिती एक्जाम के दस दिन पहले की स्थिती अगर एक्जाम के दस दिन पहले इसको दूसरे तरीके से भी बता दूँगा जो ये होंगे पास होने और ये इस बार तो एक ही किताब पढ़ पाया हूँ, हिस्ट्री तो मैंने किसी तरह त्यार कर ली हार्ड यो वीडियो देख करके, चार किताबें पढ़ रखे, हिस्ट्री में हमारी तरह थोड़ीन कोई है, आज है कोई माई का लाल अभी बैंड बजा दूँगा हिस्ट्री म सबको, अगले साल वो तुरन बना लेते हैं, एक्जाम के दस दिम पहले जब आप मिलेंगे और तैरी के सचल लई है, तैरी तो चल लई है, इसकिप करने का सोच रहा हूँ, इस बार अगली बार जो है, और मन लगा करके परिक्षा की तैरी करूँगा, तब दूँगा, थो अगले साल मिलेंगे न, तो वो इस साल थोड़ा सा चूक हो गया, वो कंप्लीट नहीं हो पाया है, वो अच्छली फीस नहीं था, वो अली क्लास नहीं कर पाया, वो क्लास में टीचर नहीं है, मत अब तमाम बहान धून के लेकर आएंगे, मैं आपका टाइम क्यों खराब कर जब ये जो, ये जो ऐसा जो कहने वाला मिलेगा न, अगले साल पर इक्षा दूँगा, तो जब उसके आप पास्ट में जाएंगे, तो वो फेल होने वाला सारा जो है, वो इस्टेप फॉलो किया होगा, आप उसे पूछेंगे न, क्या क्या किये हो तुम पिछले 6-8 मेने म बताएगा, और जो इस्टेप फेल होने वाला बताया होना, वो सब फॉलो किया होगा हो, और जो रिविजन कर रहा है, जो एकदम लगा हुए कि नहीं, इस बार निकाल देना है किसी तरह से, उसकी बैंड बजी पड़ी रही है, एकदम से घुसा रहेगा अपने टेबल में रिविजन, उसको आप देखेंगे, उसको आप देख के ही बता देंगे कि ये अब की बार एक्जाम निकाल रहा है, वो देखने से पता चल जागा, और ये फरजंटिया है, ये कोई मतलब नहीं इसका, तो ये दस दिन पहले की थॉट है ये, दोनों की, अलग-अलग, और पास फेल, जिस दिन रिजल्ट आता है, जिस दिन रिजल्ट आता है, उस दिन जिसने पेन ओफ डिसिप्लेन दिखाई, पेन ओफ डिसिप्लेन दिखाई है जिसने, जिसने सही तरीका स्ट्राटजी फॉलो की है, जिसने डिसिप्लेन के साथ काम किया है, उसके पास क्या पास क्या होगा? pain of regret. इनके पास pain of regret. पेन दोनों के पास होगा. वो उसने discipline दिखा लिया, इसके पास बाद मर्पश्तावे की सिवा कुछ और नहीं रह जाएगा. पश्तावे की सिवा क्या हो जाएगा? इसके पास कुछ नहीं रह जाएगा. ठीक? तो इनके पास ये बात हो ला लें या तो आप खुद से अपने अंदर परिवर्तन ला लें या फिर यूपीसेंदी टीम मैं बिल्कुल अगर आपको लगता है मैं अपना प्रचार कर रहा हूं तो आप बिल्कुल एकदम से तुरंट वीडियो आफ करें और चले जाएं कोई वीडियो को लाइक करने को एकदम religiously disciplined रह पाऊंगा सारी चीज़े कर पाऊंगा तो मैं उनके सहयोग की बात करा हूँ UPC Hindi Team उनके सहयोग के लिए एकदम ततपर है ना वो UPC Hindi Team से कंसर्ट करें अपना नाम नोट कराएं उनसे बात की जाएगी और उसमें पुरा उनका सहयोग किया जाएगा और हम लोग कोशिश करेंगे अभी इस बात का वादा नहीं करूंगा क्योंकि बैच बेचने जैसी कोई बात नहीं है हम लोग कोशिश करेंगे कि maximum चीज़ें जो है free of cost लाई जाए maximum चीज़ें लेकिन हमको survive करने के लिए भी तो कुछ चाहिए तो बिल्कुल minimalist होगा जो भी चीज़ें होंगी और आप जो है यह सारा जो process है आपके लिए UPSC Hindi team करके देगी आपको सिर्फ पढ़ना होगा यह सारा process है अगर आप खुद कर सकते हैं swim कर सकते हैं बिल्कुल करिये उससे अच्छा कुछ नहीं होता है और अगर हमें trust करना हो हमें अकेले विश्वास करके हमारे रास्ते पे चलना हो तो आप हमें जोइन करियेगा वरना जोइन करने की कोई जरूरत नहीं है कोई जरूरत नहीं हमारे साथ रहने की हमारे अभी देखिएए लूसेंट करके सीरीज चल रही है हमारे एक हिस्ट्री ज़ोगरफी की सीरीज चल रही है जिसमें कोश्छन के माध्यम से चीजों को कवर कराने का प्रयास किया जा रहा है들। बाकि आप नीचे लिंक में जाए, UPSC Hindi के नंबर पर आप consult करें, बात करें, UPSC Hindi टीम कोशिश कर रही है कि हम लोग face to face भी बच्चों से बात करें, हम जल्दी ही आपको decision लेके बताएंगे कि कब हम face to face बच्चों से मुलाकात करेंगे, है ना, और हम आपके लिए एक proper, हमने ये बता दिया solution, एक proper वीडियो next time लेकर क्याएंगे, कि सारे subjects को कैसे कैसे cover करें, कितने marks के हैं, जो strategy सारी जो टॉपस ने, जो भी बताएंगे मैंने, उसको micro level पे मैं समझाओंगा, तो आप देखिए कि आपका कौन सा है, fail वाले में आप आ रहे हैं, आप pass होने वाले ग्र